Hey guys welcome back to channel. DGHS यानी कि डायरेक्टर जनरल हेल्थ सर्विसेज की हेल्थ इंस्पेक्टर की जो वैकेंसीज आई थी स्पेशली उसके लिए एग्ज़ाम पैटर्न पे आधारित Mock test हमने लॉन्च कर दिए हैं। अब इसके एडमिट कार्ड जो है बहुत जल्दी आ जाएंगे, दिसंबर में इसके दिसंबर के एंडिंग में इसके एग्ज़ाम हो जाएंगे। दोस्तों कई सारे बच्चों के मैसेज थे कि इसके लिए Mock test notes अवेलेबल करवा दीजिए, तो एग्ज़ाम पैटर्न पे आधारित हमने Mock test और नोट्स अवेलेबल करवा दिए हैं। अब आप देख सकते हैं एग्ज़ाम पैटर्न अगर देखा जाए तो 60 क्वेश्चन आपको आने वाले हैं, 60 क्वेश्चन टोटली, और वो जो 60 क्वेश्चन आएंगे 240 मार्क के लिए आएंगे। अब ये 60 क्वेश्चन 240 मार्क के लिए कैसे आएंगे, तो एक क्वेश्चन के लिए आपको 4 मार्क दिए जाने वाले हैं और इसमें एक निगेटिव मार्किंग भी रहेगा, एक मार्क का निगेटिव मार्किंग है। ठीक है, समझ में आ गया। तो आपका जो क्वेश्चन होगा, आपका जो क्वेश्चन पेपर होगा, जो भी आपका एग्जाम होगी वो 60 क्वेश्चन के लिए आएंगी, 60 क्वेश्चन ही आएंगे और 240 मार्क, एक क्वेश्चन 4 मार्क के लिए। ओके, अब ये जो रहेगा सिक्स मतलब 60 क्वेश्चन एक घंटे के में आपको छुड़ाना पड़ेगा। एक घंटे के अंदर 60 मिनट का टाइम मिलेगा आपको, एक घंटे के अंदर 60 क्वेश्चन आपको छुड़ाने हैं। ठीक है, सेम, सेम पैटर्न पर आधारित हमने यहाँ पे, यहाँ पे हमने उसी ही पैटर्न पर आधारित Mock test अवेलेबल कर, कर दी है। अब यहाँ पे टोटली मैंने 6 Mock test अवेलेबल करवा दी है। इसमें से जो 5 Mock test है आपकी वो सिक्सटी, 60 क्वेश्चन रहेंगे और 240 मार्क की रहेगी। ठीक है, और यहाँ पे एक ही घंटे का टाइम आपको मिलेगा, ये आप प्रैक्टिस कर सकते हैं अपने मोबाइल में। ठीक है, ये 5 जो टेस्ट है, टेस्ट 1 2 3 4 और 5, ये जो है एग्ज़ाम पैटर्न पर आधारित टेस्ट है। और इस 6 नंबर की जो टेस्ट है इसमें हेल्थ सेंटर, health inspector के सारे क्वेश्चन मैंने दे रखे हैं, 150 क्वेश्चन यहाँ पे मिल जाएंगे आपको। ठीक है, तो ये प्रैक्टिस टेस्ट जो है इससे आपकी बहुत अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। DGHS का जो भी एग्ज़ाम देने वाले हैं बच्चे, उनके लिए स्पेशली ये प्रैक्टिस टेस्ट अवेलेबल करवा दी है। सिलेबस बेस्ड प्रैक्टिस टेस्ट है। अगर आप ये प्रैक्टिस टेस्ट छुड़ाते हैं 2 बार, 3 बार, 4 बार, तो आपका यहाँ पे बहुत अच्छा प्रैक्टिस हो सकता है। एग्ज़ाम में आपको इसी प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं दोस्तों। तो इस प्रैक्टिस टेस्ट के लिए आपको Shiksha Mantra ऐप स्पेशली हमने अवेलेबल करवा दिया है। स्पेशली हेल्थ इंस्पेक्टर की, इस हेल्थ इंस्पेक्टर के लिए जो भी बच्चे पढ़ाई कर लिए उन, उनके लिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाइए और वहाँ से ये जो है Mock test आपको परचेस कर सकते हैं, आप परचेस कर सकते हैं वहाँ से। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग और best of luck for your exam.